नमश्कार आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे चानल पर, मेरे नाम है हेमान शुकहना, मैं एक वोईस उबर आटिस्ट हूँ और अगर आप इस चानल पर नए आए हैं, तो वेलकम ये एक वीडियो है, जो हम एक सीरीज चल रही है, जहाँ पर आपके वेज़े वे आटिस्ट को मैं रिव्यू करता हूँ यनि आपके वेज़े वे जो वोईस उबर आटिस्ट हैं, उनको मैं सुनके बताता हूँ कि कहाँ वहाँ पर घलतिया हैं, कैसे आप इंप्रूव कर सकते हैं उन आटिस्ट को तो चलिए सीधा पॉइंट पे आते हैं, और आज की वीडियो में हम कोशिश करेंगे, हम काफी ज्यादा आटिस्ट को रिव्यू कर सकें तो straight coming on, अगर आपको भी अगर आटियो भेज रहा हैं, तो आप scripts for himanshu at the rate gmail.com यह email ID है, जहाँ पे आप अपनी script या फिर आटियो भेज सकते हैं, script उसलिए ताकि मैं उसको बोल के voiceover कर सकूँ अगर आटियो इसलिए, ताकि मैं रिव्यू कर सकूँ, जब भी आप audio भेजें, तो उसका नाम धंग से रिखें, ठीक है, and MP3 फाइल ही भेजें, चलिए, फर्स्ट अपने audio के तरफ बढ़ते हैं Celebrate 12 Days of Christmas with My Little Pony tomorrow on Boomerang It's 12 Days of Christmas and you are watching Barbie Dream House Adventure here on Boomerang It's 12 Days of Christmas and you are watching Scooby-Doo right here on Cartoon Network देखिये, मैं सीधा पॉइंट पे आता हूँ, आपकी एनरजी अच्छी थी, जो आपने टोन रखने की कोशिश करी, वो अच्छी थी, but pronunciations clear नहीं थी बहुत कोशिश करी गई कि एक style में बोला जाए, English को, एक accent में बोला जाए, but वो उस तरह से नहीं आ पाया Like आपने बोला Scooby-Doo, तो Scooby-Doo नहीं और ऐसा सुनाई दे रहा है कि आप अपना, जैसे मूँ भूँ बहुत exaggerate करके बोल रहे है And welcome back to the Scooby-Doo मतलब इस तरह से आप मत करिये, normal आप बोलिये, ठीक है And मैंने काए, अगर आप audio भेचते हैं, आप अपनी script भी भेच सकते हैं, ताकि उसी time में एक दो line पढ़के भी बता सकूँ Keep up the energy, यही अगर आप Hindi में करेंगे तो बहुत अच्छा आएगा But English में अभी आपको pronunciation पे काफी काम करना है चलिए हम बढ़ते हैं हमारे second रोडियो की तरफ नमस्कार, मेरा नाम प्रीतम सिंग है, मैं आपके सामने एक voice clip पेश करना चाहती हूँ धन्यवाद अरे नहीं, अब गलत समझें शनी जी को पापग्रह माना जाता है शनी महाराश्तो न्याय और धर्म के देवता मानी जाते है इसलिए तो आप देखेंगे कि वकीर और अदालत की वर्दी काली होती है शनी जी का कलर शनी जी जो गलत करता है उसको दंड देते है और जो सत्य के रास्ते पर होता है उसको इनाम देते है लेकिन आज कल सत्य के रास्ते पर चलना देखिए आपने अटेम्ट ठीक करा है फोस्ट अफॉल जब सेंटेंस के एंड में जो हैं आ रहा है वो अब है बोल रहे हैं है है भी नहीं है है कुछ नहीं होता वैसी भी उन जगा पर हैं आना है बिंदू है उपर तो उस चीज का ध्यान रखिए थोड़ा प्रनेंसियेशन आपको क्लियर करना पड़ेगा और जो आपका मॉडिलेशन करना का स्टाइल है या फिर आप मॉडिलेशन कर रही है वो अभी बनावटी है यानि आपके अंदर से वो एमोशन या मॉडिलेशन नहीं आ रहा इस लाइक जैसे हम बच्चों को सुनाते हैं ना कभी कहानिया तो बच्चों बताओ क्या करा है कैसे करा है ठीक उस टाइप का आपका लग रहा है जब आपको ये स्क्रिप्ट आप शेर करियेगा आपको पढ़ के बताओंगा मैं कि naturally आपको थोड़ा और करना पड़ेगा अभी ये बनावटी है straight to the point pronunciation थोड़ी clear करनी है जहांपे हैं है वहांपे हैं आए हैं ना आए coming to the next audio जीवन में हजारों लड़ाईयां जीतने से अच्छा है कि स्वयम पर विजय प्राप्त की जाए फिर जीत हमेशा तुमारी ही होगी इसे तुमसे कोई भी कभी भी नहीं चीन सकता है music बहुत जादा help कर रहा है आपके voiceover को और वो जो मंदर से एक feeling आती है ना ऐसे quote को बोलते हुए वो feeling नहीं आ रही अगर इसको आप without music सुनेंगे तो एक flat से sound करेगा और आप अभी मुँ नहीं proper खोल रही अभी ऐसा है जीवन में ऐसे आपका मुँ इस तरह से है बोलते हुए तो वो मत करिये proper उसको जीवन में वो clear आए तो वहाँ पे आपको अपने शब्दों में पिंकी बहुत प्यारी लड़की थी पिंकी कक्षा दूसरी में पढ़ती थी एक दिन उसने अपनी किताब में रेल गाड़ी देखी उसे अपनी रेल यातरा याद आगई जो कुछ दिन पहले पापा मम्मी के साथ की थी पिंकी ने चौक उठाई और फिर क्या था दिवार पर रेल गाड़ी का इंजन बना दिया उसमें पहला डबबा जुड़ गया दूसरा डबबा जुड़ गया जुड़ते जुड़ते कई सारे डबबे जुड़ गए जब चौक खत्म हो गया पिंकी उठी उसने देखा कक्षा की आधी दिवार पर रेल गाड़ी बन चुकी थी मैं हमेशा सराहना करता हूँ जो भी अटेंट करता है और यो भेजता है आपकी भी मैं सराहना करूँगा आपने और यो बनाया और यो भेजा कोशिश अच्छी है अभी क्या है कि अभी आप इसको मेरी नजरों में आप पढ़ रहे हैं ठीक है फ्लाट इसको पढ़ रहे हैं और एक वो common सा एक tone होता है यह आप यह मैं generalize करते था हूँ इंडियन्स का common सा tone होता है तुम्हें पता है मतलब इस तरह का जो एक tone आता है portion भी भेजें ताकि मैं उसको बोलके उसे time आपको बता सकूँ कि मैं क्या कहना चाहता हूँ आपको और better से समझाएगा तो अभी आपने सही तरह के modulations नहीं करी सही तरह के emotions नहीं डाले कोशिश अच्छी आप बहुत अच्छा कर सकते हैं पर बहुत काम करना है चली आगे पढ़ते हैं मैं कोरा कागस नहीं जिस पर तुम कुछ भी लिखतोगे पवित्र ग्रंद बना कर किसी कोने में धरतोगे मैं तुम्हारी कलम से उपची कोई कविता भी नहीं जिसे जब चाहो जैसे चाहो पढ़तोगे मैं तुम्हारी नजरों में हाड मांस का पुतला भर हूँ जब चाहो खेलोगे जी भर लोगे सुनो मैं रचना नहीं रचैता हूँ मैं सीता हूँ मैं कीता हूँ बहुत अच्छी आवाज लगी आपकी ग्रेन जो है आपकी आवाज के अंदर एक बैरिटोन टच है बहुत अच्छा है वो उसके अलावा अभी आपने जो ये पंक्तियां है ये पढ़ दी है कुछ-कुछ जगा जैसे वो जरूरी है शायद तो जर नहीं जर होता है जरूरी उसके बाद स्टार्टिंग में भी एक दू शब्दों में प्रणंसियेशन घलत है तो प्रणंसियेशन पर तो काम आपको करना ही है साथ के साथ इसमें ऐसी जो लाइन्स होती है ना इनमें पॉसे बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं कि कहां पे आपने इस तरह से पॉस लिया कि उस लाइन की ग्राविटी बनाती है उसको सुनके लगा वाह आप अगर ऐसा करेंगे आपकी आवाज और वैसी लाइन्स वो पॉस मज़ा आ जाएगा सुनगे तो यह जो आपकी लाइन्स है या भेजिएगा इसको मैं जरूर पढ़के बताना चाहूंगा अच्छी लाइन्स है तो अपने नेक्स्ट इमेल में आपकी लाइन्स भेजिए अच्छा कर सकते हैं आप मतलब अभी क्या था भी एनर्जी कम थी और बस ये था कि लाइन्स है मैं इसको बोल देता हूँ बट महनत करेंगे और बहुत मज़ा आएगा आपकी आवास में सुनके चलिए आगे बढ़ते हैं ये तो हम सभी जानते हैं कि इस दुनिया में एक सबढ़कर एक शक्ति सारी लोग हुए हैं जो कि अपनी आलोकिक शक्तियों के बदलत पुरी दुनिया भर में मशुहूर हैं लेकिन कि आप जानते हैं कि हमारे आसपास वा समदर में कुछ ऐसे जिवजन्तु पाए जाते हैं जो कि वाकई ऐसे से कारणा में कर जाते हैं जिस प्यकीन करना यकिनन मुश्किल होगा तो जी हामर प्यारे दोस्तों स्ट्रेट पॉइंट पे आता हूँ आपकी प्रनंसियेशन्स में काफी कमिया है बहुत काम करना पड़ेगा आपको अपने हिंदी के उचारण पर और हैं भी नहीं आप हाईं बोल रहे हैं और उसके साथ सर जहांपे भी र आता है आपको अभी यह लगा लीजे कि इससे सौग नहीं महनत करने पड़ेगी अपने उचारण उपर आपको और ओडियोस को सुनना पड़ेगा किस तरह से वो बोलते हैं जैसे होता ना कि इंग्लिश में हम A, B, C, D सीखते हैं कोई शर्म की बात नहीं है, जिनकी भी प्रनेंसियेशन घलत होती हैं मने यही सला करता हूँ कि आप ग, ग, दोबारा से उसकी प्रनेंसियेशन सुनिये, कैसे उसको वो करते हैं एस विल एस फिर उसको बोल के जबान क्लियर करनी है, जबान ठीक करनी है एक नेक्स्ट वीडियो ज़रूर आईगी, वो एक्सिसाइसिस की, जहां पर आपकी और यह जो आर्टिकुलेशन है, जबान से जो शब्द निकलते हैं, वो ठीक हो जाएं तो उसको ज़रूर इंतजार करिए उस वीडियो का, बट अभी आपके आउडियो को सुनके मैं यही कहूंगा, कि आपको काम करना है उचारण पर, आप एडिटिंग के टाइम, सेंटेंस जहां खत्म होता है, इमिजेटली, विदिन एक माईनर सेकेंड उसके बाद एक नया पोई सुवर क्या है, प्रननसियेशन सही रखना, पंक्चुएशन सही रखना, क्लारिटी रखना, पॉसेज रखना, इमोशन डालना, मॉडिलेशन डालना, इनमें से कोई भी चीज अगर ज़रूरी है और वो नहीं होगी, तो मज़ा नहीं आएगा, चलिए पढ़ते हैं नेक्स्ट ओडियो के तरफ? आपकी आवाज अच्छी है, भरी आवाज है, अगेन, सेम, मैं जितने भी आज तक आउडियो रिव्यू करें हैं, कॉमन चीज, कॉमन एरर निकल के आता है, प्रनांसियेशन, यहां पे भी आप जैसे दूर दर्शन है, तो आप दूर दर्शन बोल रहे हैं, as well as काफी, आपको समझना है, अंतर समझना है, बेस क्लियर कर लेंगे न, तो वोईस ओवर्स बहुत बढ़िया हो जाएंगे, काम मिलेगा, अब मुझे समझ में आ रहा है कि अगर आप कहते हैं कि आपने से कोई भी कहता है कि काम क्यूं नहीं मिल रहा, एक बार अपने प्रनेंसियेश पर आवाज अपके अच्छी है, चली हम बढ़ते हैं आज के लास्ट ओडियो की तरफ, प्रभू, विश्वेश्वर, रिश्यों ने तत्वों की संख्या कितनी बतलाई है, आपने तो इसे उननीसवे अध्याई में नौ, ग्यारा, पांच, तीन, अर्थात कुल 28 तत्व ग करते हैं, कोई चार बतलाते हैं, यह देखिए मैं जिस तरह कि आपने टेक दिया है, इसको आपने explainer लिखा, explainer तो नहीं है यह और इसको मैं character voice की तरह यूज कर सकता हूँ किसी animation में, क्यूंकि आप words तो first of all बहुत drag हो रहे हैं, जहां पर हैं, हां, नहीं, इतने drag हो रहे है उसके बाद हैं भी नहीं, हैं आ रहा है, और बस एक जैसे flat आप बोल रहे हैं, कोई emotion, कोई modulation, कुछ भी नहीं है, तो voiceover में आप अगर इसको अगर इसी तरह से आप बोलते हैं, तो as a character voices को use कर सकते हैं, कि कोई character बात ही ऐसे करता है, but obviously अगर जो proper narration है या explainer वीडियो है, उस में इस तरह का voiceover नहीं कर सकते हैं, तो आज के लिए इतना ही, मैंने बहुत सारे audios review कर दिया, अगर आप भी भेजना चाहते हैं, अगर आपको अच्छा लगता है, कि मैं आपके audios review करता हूँ, आगे भी करता रहूँ, तो आप ऐसी वीडियो को like कर सकते हैं, नीचे comment भी क सकते हैं, कुछ कहना चाते हैं तो, as well as मेरे इस चैनल को subscribe कीजिए, ऐसी वीडियो मैं बहुत डाली हैं और डालता रहूँगा आप लोगों के लिए, तो subscribe कर सकते हैं, bell icon दबा सकते हैं, as well as Instagram पर follow भी कर सकते हैं, अगली वीडियो में मिलते हैं, वो अगली वीडियो देखत हैं कौन सी होगी, so तब तक please घर पर रहिए, take care, stay safe and bye bye